हाई फ्रेंड्स वेल्कम बेक तो माई यूट्यूब चैनल तो आज की जो मैई वीडियो है उसमें मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी रेमेडिय जिससे की आपके फेस की चितने पूई डर्ट है वो साइड रेडियूस हो जाएगी रेगूलरली इससे आप फॉलू करेंगे तो आपकी जो स्कीन है वो बहुत साथा ग्लोई हो जाएगी और आप इससे रेगूलरली नाइट तैम में यूज़ कर सकते हैं यह ऐसा क्लेंजर बहुत अच्छा वाक करेगा तो सबसे पहले क्लीन करना होता है अपने फेस को इसलिए मैं रोस वाटर है तो आप उससे अपने पूरे फेस को क्लीन कर सकते हैं यहाँ पर मैं रोस वाटर से क्लीन कर रही हूं एक कॉटन बॉल की हल्प से कुछ भी एप्लाइ करने से पहले अपने फेस को क्लीन करना बहुत सब्सक्राइब है ताकि जितनी भी डर्ट है वो रिड्यूस हो जाए और जो रेमेडिय हम फॉलो करता है उसका रिजल्ट काफी अच्छा हो हमारे फेस पर इसलिए मैं अपने फेस को क्लीन करने में साधा टाइम लेती हूं तो फेस को अच्छे से क्लीन करना है यह बहुत अच्छा टिप है कि आपका फेस जो है वो हमेशा क्लीन होना चाहिए और अगर आपको पिंपल अगर नहीं चाहते हो आपकी पिंपल हो आपके फेस पर तो आप रेगिलर नाइट टाइम में अपने फेस को अच्छे से क्लीन करके ही सोए ताकि आपका फेस यूनों क्लीन रहे और नाइट टाइम में ही यूनों आपकी स्किन प्रैप होती है बह बहुत ही अच्छा work करता है ऐसा cleanser भी और आज हम cleanser ही बना रहे हैं तो उसके लिए क्या-क्या लेना है वो ingredient आप आगे देख लेंगे अपनी नेक को भी आपको बिल्कुल avoid नहीं करना है नेक को भी अच्छे से clean करना बहुत ज़्यादा important है इसके बाद में आप पर जो cleansing milk बनाने के लिए जो मैं यूज़ करूंगी वो होगा raw milk तो मैंने आप लिया है raw milk 1 tablespoon से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने आप raw milk लिया है और इ मिल्क जो होता है वो आपके face से जितने भी dirt होता है उसे बहुत अच्छे से reduce करता है regularly night time में आप इस cleanser को apply करेंगे आपके face पर आपको और कीसे भी चीज़ के बहुत नहीं होगी सर्फ ये तोनों ही जो ingredient मैंने इसमें यूज़ के हैं सिर्फ ये दू ingredient ही आपके पूरे face से dirt को reduce करेंगे एंब्ल को reduce करेंगे बहुत अच्छे से मैंने ंसमें आधी bırak लोगोई किया है जो कि शेंब्ल कोusc करता है आपकी face , मॉच्यूराज करता है आपकी skin से dirt को reduce करता है और अगर आपकी skin में make up है तो वो उससे भी reduce करता है ठीक है आपकी skin को soft one आने में help करता है pimples, dark circles, dark spots की problem को reduce करता है as a cleanser बहुत अच्छा होग करता है raw milk तो एक cotton की help से मैं इससे मैंने अच्छे से इन दोनों ingredient को mix कर लिया cotton की help से मैं अपने पूरे face पर इसे apply करूँगी और apply करने के बाद मैं दूसरी बार इसमें massage करूँगी तो अच्छे से मैं इसे apply करूँगी अपने पूरे face पर ताकि जितना भी dirt है मेरे face का वो अच्छे से remove हो जाए ऐसा regularly आपको night time में करना है और जारा time बिल्कुल नहीं लगेगा इसके बाद आपको face को wash करने की भी need नहीं होगी यानि face wash नहीं करना पड़ेगा आपको face को wash कर लिजी और face wash यूस ना करने तो भी चलेगा इससे आपकी skin बहुत जादा अच्छी हो जाएगी बहुत जादा glow ही हो जाएगी pimple free हो जाएगी pigmentation इससे remove होता है rose water मैंने smat किया है जो कि ऐसा toner बहुत अच्छा work करता है rose water से भी आपकी जो dark circle की problem है वो reduce होती है pigmentation की problem reduce होती है खाफी हद तक sports की problem reduce होती है आपकी skin glow ही रहती है ऐसा mist बहुत अच्छा work करता है rose water अगर आपकी बस घर का rose water है तो वो तो बहुत ही जादा अच्छा है लेकिन वो जादा जिन तक चलता नहीं है इसलिए आपकी धाफर गुलाबरी का rose water यूज़ कर सकते हैं काफी ज़दा affordable है मैं यही यूज़ करती हूं regular और एक ctm जो process होता है वो आपको regularly follow करना है तो मैंने इसमें यह दो ingredient यूज़ की हैं जो कि अच्छे से आपकी skin को moisturize भी करेंगे आपकी skin को tone भी बहुत अच्छे से करेंगे तो यह two in one एक काम हो जाएगा आपका बहुत अच्छे से और अच्छे से मैं इसे अपने पूरी अपने dark circles पर भी apply कर रही हूँ ताकि इसे में dark circles भी अच्छे से remove हो जाए काफी अच्छा ये एक remedy लगी है मुझे मैंने अपने face पर इसे apply किया है regularly मैं इसे apply कर रही हूँ जिससा कि मैं हर वीडियो में बूलती हूँ मैं पहले खुद apply करती हूँ इसकी बात आप लोगे साथ में share करती हूँ इसका result काफी जदा अच्छा मुझे मिला है आप देख सकते हूँ मैं स्कीन अभी मैं जब face wash करूँगी तो आप देखना मेरी स्कीन बहुत सब्सक्राइ अच्छे वो भी बहुत अच्छे से हो जाएगी इससे blood circulation improve होता है तो इसलिए मैं आपर massage कर रहे हूँ अपने eye area पर भी मैं massage कर रहे हूँ ताकि मेरा जो eye area उसका भी blood circulation improve हो और मेरा dark circles की problem reduce हो जाए इसलिए तो यह pigmentation remove करने में बहुत अच्छा work करता है और जो मैंने इसमें raw milk cat किया है वो as a bleach बहुत अच्छा work करता है यानि आपकी जो facial hair उन्हें lighten up करने में help करता है और उन्हें remove करने में काफी help करता है तो आप बाहर की जो महंगे महंगे bleach है उससे अच्छा raw milk regularly apply करके दिखो आपको काफी अच्छा result मिलेगा तो आप देख सकते हैं मच्छे से पूरे face पर massage करी हूँ इससे इससे बहुत ही अच्छे से massage होता है कि skin जो है वो बहुत अच्छे से soft हो जाएगी pimples की problem काफी हतका मुझे क्योंकि सब को pimples की problem जाधा रहती है summer season start है तो जिनकी skin oily रहती है उनको pimples की problem जाधा रहती है तो अब मैंने यहाँ एक dry cotton ball लिया है औ मैंने milk rose water का apply किया था फूरा मैं अप इस dry cotton ball की help से clean कर लूगी और इसके बाद मैं अपने face को wash कर लूगी और आप खुद result देखना है यहाँ पर बहुत ही अच्छा result आया है आप इसे regularly follow करो आपको काफी अच्छा result इससे मिलेगा मेरी जितनी भी remedies है वो बहुत ज़दा simple and easy होती है तो आप देख सकते हो मैंने अपने face को wash कर लिया और मेरा face इतना सदा glow ही लग रहा है बहुत ज़दा soft हो गई है इससे skin इससे pores की problem भी काफिया तक reduce होती है और इसकी बाद में जो last step होगा वो होगा toner तो मैं rose water को as a toner यहाँ पर अपने hand में लेकर तोड़ा सा tap tap करक rose water regularly night time में आप apply करो इससे pores की problem reduce होती है आपकी face पर इक glow रहता है summer season है तो summer season में आपको miss लगाना चाहिए और इस toner को आप face में रखो तो I hope वीडियो पसंद आयोगा make sure वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करें share करें और मेरे channel को subscribe करें आप glow देख सकते हो मेरे face पर काफी अच्छा glow हाया है तो मिलते हैं मैं नेक्स वीडियो में वीडियो पसंद आया है आप अपने friends के साथ ते share कर सकते हैं और subscribe to my channel